हेलो दोस्तों, क्या हालचाल, कैसे हैं आप सभी लोग। स्वागत है आपका Cities Skylines की एक और मजेदार गेम प्ले वीडियो में। पिछली वीडियो में हमने यहाँ पर एक बहुत बड़ा सा डैम बनाया था, क्योंकि अपनी सिटी में इलेक्ट्रिसिटी की थोड़ी सी प्रॉब्लम चल रही थी। तो फिर मैंने यहाँ पर एक डैम बना के हाइड्रो पावर प्लांट लगा दिया, जिससे कि अपनी सिटी को काफी ज्यादा अभी इलेक्ट्रिसिटी मिल रही है। यहाँ पर एक छोटा सा एरिया भी बना दिया है, जो कि पूरे के पूरे लो डेंसिटी वाले एरिया है। यहाँ पर अभी बहुत सारी चीजें करनी है, धीरे धीरे वो सारी चीजें करते रहेंगे। बाकी पिछली वीडियो में हमने यहाँ पर एक IT cluster भी बनाया हुआ था, क्योंकि अपनी सिटी में बहुत ज्यादा हाईली एजुकेटेड लोग भी हैं, उनको काम करने के लिए जगह नहीं था, तो फिर हमने यहाँ पर IT cluster लगा दिया। धीरे धीरे मैं अपनी सिटी में काफी सारे चेंजेस करते जा रहा हूँ। अभी के लिए मैंने यहाँ पर थोड़ा सा चेंज किया। पहले यहाँ पर ये रोड ऐसे ही कनेक्टेड थे, फिर मैंने एक राउंड अबाउट यहाँ पर बना दिया, इधर से एक वन वे हाईवे ले जाके यहाँ पर डायरेक्ट कनेक्ट कर दिया, और एक वन वे हाईवे यहाँ से लाके यहाँ पर इधर को कनेक्ट कर दिया, और एक वन वे हाईवे इधर से कनेक्ट कर दिया। इससे क्या हुआ कि यहाँ पर अब बिल्कुल भी ट्रैफिक नहीं हो रहा। पहले बहुत ज़्यादा ट्रैफिक यहाँ पर हो जा रहा था, तो अब ट्रैफिक वैसे नहीं हो रहा। बाकी यहाँ पर मैंने एक चीज़ और कर दिया, यहाँ पर पहले बस स्टॉप हुआ करता था, जिसकी वजह से इस वाले लेन में बहुत ज़्यादा ट्रैफिक हो जाता था। तो फिर मैंने यहाँ पर एक बस का लेन बनाया, बस का स्टॉप इधर को ऐड कर दिया, जिससे ये काफी ज्यादा बढ़िया हो गया। रोड पर ट्रैफिक नहीं हो रहा और काफी सही भी लग रहा है ये देखने में। सेम चीज मैंने ना इधर को भी कर दिया है। ये वाला जो बस स्टॉप है वो रोड पर था, तो इसको मैंने बस साइड में कर दिया है, यहाँ से एक वन वे वाला रोड लाके। ये देखो बस वगैरह आ रही है, वो आराम से आके यहाँ पर स्टॉप पे रुक जाती है। इस रोड से कोई भी मतलब नहीं होता, तो ये काफी सही है। ऐसी ऐसी डिटेलिंग की चीजें हम अपनी सिटी में बहुत सारे जगहों पर करेंगे। अब फटाफट से चलते हैं वीडियो की तरफ। और गाइस जितने भी सारे लोग चैनल पे नए आएंगे, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है, फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर देना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी कर देना। अब चलते हैं वीडियो की तरफ। सबसे पहले तो हम अपनी सिटी में चेक कर लेते हैं कहीं पर कोई प्रॉब्लम तो नहीं चल रही है, क्योंकि ये सबसे ज़रूरी चीज़ होता है। सिटी में अपने कोई भी प्रॉब्लम नहीं रहनी चाहिए। बाकी अगर हम एक बार देखें तो कहीं पर भी एक सिंगल प्रॉब्लम भी मुझे नहीं दिख रहा है। ये काफ़ी अच्छी बात है कि हमारी सिटी में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, काफ़ी अच्छे तरीके से अभी अपनी सिटी चल रही है। और गाइस फाइनली स्लम सिंडिकेट का ऑफिशियल ट्रेलर आ चुका है। कुछ दिनों पहले मैंने आप लोगों को बताया था कि एक नई गेम आने वाली है जो कि पीसी और मोबाइल दोनों के लिए बन रही है। जब मैंने इसका ट्रेलर देखा तो मुझे काफी ज्यादा अच्छा लगा, तो एक बार आप लोग भी ट्रेलर को देख लो।
studio ने, उनके चैनल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप उसे भी चेकआउट कर सकते हैं। पहले तो एक चीज मैं ये करना चाहूंगा, ये वाला जो एरिया खाली है ना, इधर को कुछ चीजें बिल्ड कर देते हैं। यही सिक्स लेन का रोड इधर से लेके जाता हूँ, यहाँ से इसको लेके चलता हूँ इधर को, ये आएगा यहाँ पर, ठीक है। और उसके बाद यहाँ से इस रोड को लाएंगे यहाँ तक और इसको कनेक्ट करेंगे यहाँ से। अब ये यहाँ से कनेक्ट हो जाएगा यहाँ पर ऐसे। ओके, ये दिखने में बहुत ही ज़्यादा अजीब लग रहा है, ऐसा नहीं बनाना, अभी इसको सही करता हूँ। अब ये पहले से तो काफ़ी ज़्यादा बेटर लग रहा है। अब यहाँ पर लेते हैं टू लेन का रोड, ये यहाँ से जाएगा यहाँ पर और इसके बाद इसको लेके आएंगे इधर साइड को यहाँ तक। वैसे इसको यहाँ पर कनेक्ट कर सकता हूँ इस वाले जगह पर, और इसके बीच में भी हम टू लेन से डिवाइड कर सकते हैं जहाँ पर कि हम एरिया अलॉट कर पाएंगे। यहाँ पर अच्छा खासा एरिया हो गया जहाँ पर कि हम अलॉट कर सकते हैं। वैसे अभी किसी भी चीज़ का ज़्यादा डिमांड है नहीं। वैसे इस वाली जगह पर ना कुछ यूनिक चीज़ें भी कर सकते हैं जो कि थोड़ी अच्छी लगे देखने में। मॉल ऑफ मॉडरेशन, तो ये एक ऐसी चीज़ है जो हम यहाँ पर बना सकते हैं, काफ़ी सही लगेगा ये देखने में। शॉपिंग के लिए अपनी सिटी में एक और जगह हो जाएगा। तो सबसे पहले एक काम करते हैं गाइस, यहाँ पर मॉल ऑफ मॉडरेशन की बिल्डिंग लगाते हैं और इसके लिए सबसे बेस्ट एरिया मेरे को ये लग रहा है क्योंकि यहाँ पर काफ़ी सही लगेगा ये देखने में। तो इसको मैं प्लेस करता हूँ इस वाले जगह पर। ओके, वैसे ये बिल्डिंग कितने की थी पता नहीं, जितने की भी थी, बट ये देखो गाइस कितना ज़्यादा सही लग रहा है यहाँ पर ये बिल्डिंग। और वैसे इसके आसपास थोड़ी डेकोरेशन करेंगे तो ये और भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। इधर साइड को पार्किंग बना सकते हैं या तो हम यहाँ पर multi storey decorative parking lot लगा सकते हैं। तो इसको मैं काम करता हूँ यहाँ पर प्लेस कर दूँ। यहाँ पर लेता हूँ मैं फोर लेन का वन वे रोड, इसको अपग्रेड कर देते हैं इधर साइड के लिए, ये हो जाएगा इधर जाने के लिए, और इसको यहाँ से वापस इधर को ला देंगे, ये हो जाएगा आने के लिए। और ये जो बीच वाला जगह है यहाँ पर डेकोरेशन कर सकते हैं या तो पार्किंग लगा सकते हैं, बट यहाँ पर ट्री लगाना ज़्यादा बेटर रहेगा। यहाँ पर चेस्टनट का ट्री लगा देता हूँ, यहाँ से यहाँ, इधर से इधर, ये आ जाएगा यहाँ। ओके, ये सही लग रहा है ना? यस, चेस्टनट का ट्री ज़्यादा बेटर लग रहा है। सेम चीज़ इधर को भी कर देते हैं, यहाँ से लेके यहाँ तक ट्री, इधर को ट्री, ये आ जाएगा यहाँ पर, ये यहाँ पर। ओके डन। और इसके बीच में यहाँ पर थोड़े से पाम के ट्री लगा देते हैं, थोड़े से इधर साइड को भी।
ओके नाइस। अब देखो ये काफ़ी बढ़िया लगने लग गया देखने में। यहाँ पर पार्किंग भी हो गया, पार्किंग की कोई दिक्कत नहीं है, बट लोग पार्क करने यहाँ से जाएंगे इधर को, फिर यहाँ से इधर को आएंगे पार्क करने, ये थोड़ा गड़बड़ लग रहा है वैसे। तो एक चीज़ और कर सकते हैं, अगर लोगों को पार्क करना है तो वो यहाँ से जा सकते हैं इधर को, यहाँ से सीधे जाके पार्किंग में पार्क कर सकते हैं, फिर यहाँ से पैदल जा सकते हैं मॉल में। नाइस, अब सही है। ये वाला जो जगह बाकी है यहाँ पर हम कोई प्लाजा लगा सकते हैं। हमारे पास कुछ खास प्लाजा है नहीं जो कि हम यहाँ पर प्लेस कर पाए, तो हम यहाँ पर fountain of life and death ये प्लाजा यहाँ पर लगा सकते हैं। ये थोड़ा सा सही लगेगा यहाँ पर देखने में। चलो इसको करते हैं यहाँ पर प्लेस। इसको एक काम करते हैं, इसको कर देते हैं बिल्कुल सेंटर में यहाँ पर ऐसे। ओके नाइस। और इसके पूरे साइड साइड में ये मैपल का ट्री लगा देता हूँ। ये आ जाएगा यहाँ पर, ये आ जाएगा यहाँ तक, और ये आ जाएगा यहाँ। इसको कर देंगे यहाँ पर कंप्लीट, और ये हो जाएगा यहाँ से यहाँ तक। अब ये काफ़ी ज़्यादा बेटर लग रहा है देखने में। मॉल ऑफ मॉडरेशन लग गया है, इसके आसपास भी थोड़ी सी चीज़ें कर सकते हैं। सबसे पहली चीज़ तो यहाँ पर पाथ बना लेता हूँ। एक पाथ मैं बनाऊंगा यहाँ से, ये आ जाएगा यहाँ से लेके यहाँ तक, ठीक है। इसको ऐसे ही रहने देते हैं, इतना सही है पाथ। और एक काम करते हैं, एक पाथ यहाँ से लेके यहाँ पर आ जाएगा, जिससे कि इधर के लोग पैदल ही चल के इस वाले एरिया में आ पाए। सेम चीज़ इधर को भी कर दूंगा, यहाँ से एक पाथ, वैसे यहाँ से तो लोग आ ही सकते हैं आराम से। तो इधर बीच से एक काम करता हूँ, यहाँ से लेके यहाँ पर कनेक्ट कर देता हूँ, इधर को यहाँ से यहाँ पर कनेक्ट, ठीक है। काफ़ी सारे पाथ कनेक्ट हो गए, इधर के लोग आराम से पैदल ही चल के इधर को आ पाए। बाकी एक चीज़ मैं यहाँ पर और करने की सोच रहा हूँ, वो है यहाँ पर MONORAIL लगाने का, क्योंकि इस वाले जगह पर ना MONORAIL लगा के इसको अलग अलग एरिया से कनेक्ट कर सकते हैं। जैसे इधर को नया एरिया बना के इधर को कनेक्ट कर सकते हैं, या तो यहाँ से ऑफिस के लिए कनेक्ट कर सकते हैं, उसके बाद MONORAIL एक यहाँ से यहाँ के लिए कनेक्ट कर सकते हैं। तो ये भी ठीक लग रहा है वैसे आइडिया मेरे को। तो एक काम करते हैं, सबसे पहले यहाँ पर MONORAIL का एक स्टेशन प्लेस कर देते हैं। अपनी सिटी में वैसे सारी ट्रांसपोर्ट की चीज़ें चल रही है, सिर्फ MONORAIL नहीं चल रहा है। तो आज MONORAIL का काम भी कंप्लीट कर देते हैं। MONORAIL गया कहाँ भाई? अच्छा ये रहा MONORAIL, इसको प्लेस करेंगे हम यहाँ पर। एक स्टेशन यहाँ पर प्लेस कर दिया, दूसरा स्टेशन एक काम करता हूँ इधर को प्लेस करता हूँ इस वाले जगह पर। ओके डन, यहाँ से यहाँ पर आ जाएगा। और एक स्टेशन प्लेस करेंगे हम इस वाले जगह पर, यहाँ पर। ये वाला स्टेशन ऐसे नहीं प्लेस करते, यहाँ से लेते हैं टू लेन का रोड, इसको लाते हैं इधर को, यह आ जाएगा यहाँ पर, यहाँ पर कनेक्टेड, ठीक है। और उसके बाद यहाँ से इसको यहाँ पर ला देते हैं। नाइस। इससे क्या होगा कि ये बिल्डिंग के पास नहीं रहेगा, और बिल्डिंग के पास नहीं रहेगा तो इनको नॉइस पोल्यूशन नहीं होगा। इनके पास लगाता तो इनको थोड़ा सा नॉइस पोल्यूशन होता, यहाँ पर बिल्कुल नॉइस पोल्यूशन की भी दिक्कत नहीं आएगी। ये ट्रैक तो यहाँ से बिल्कुल ही सीधा जाएगा यहाँ तक के लिए। ओके नाइस। इसको लेके जाने में थोड़ा सा दिक्कत होने वाला है, क्योंकि यहाँ पर ट्रेन ट्रैक भी आया हुआ है और यहीं से अपने को लेके जाना है। तो इसका एक सिंपल सा जुगाड़ कर सकते हैं, इस वाले को बिल्कुल ही डाउन कर देते हैं यहाँ से।
ओके डन, और सेम इन सबको डाउन कर देते हैं। ओके नाइस, यहाँ से ट्रेन ट्रैक चला जाएगा। और ये क्या चीज़ है भाई, ये देखो ये रास्ते में लगा हुआ है और मैंने इस पर कभी ध्यान ही नहीं दिया भाई, ऐसे थोड़ी ना चलेगा। इसको यहाँ से लाके बीच में कर देता हूँ यहाँ पर। अब ठीक है, नहीं नहीं अभी भी ठीक नहीं है, ये आएगा यहाँ पर। अब ठीक है ना, हम्म अब बराबर है, रोड पे नहीं है भाई, ये रोड पे लगा हुआ था, इस चीज़ को मुझे ध्यान देना चाहिए था, बट क्या करें, चलो कोई बात नहीं, अब सही हो गया। अब यहाँ से ट्रैक लेके चलते हैं। सबसे पहले तो यहाँ तक लाते हैं इसको। ओके नाइस, अब उसके बाद यहाँ से इसको करेंगे कर्व यहाँ तक, और अब ये डायरेक्ट जाके कनेक्ट होगा यहाँ पर, ये यहाँ से जाके यहाँ। ओके, तो ये काफ़ी ज़्यादा बड़ा रूट हो जाएगा मोनोरेल के लिए, यहाँ से लेके यहाँ तक। वैसे इधर को भी रोड लेआउट बनेगा तो एक स्टॉप इधर को भी बना देंगे, टेंशन नहीं है। बाकी एक यहाँ पर भी कनेक्ट करना है, तो पहले तो इसको लेके आते हैं, इधर से यहाँ पर आएगा ये, फिर ये यहाँ तक आएगा, फिर यहाँ से ये कर्व होगा इधर को, और यहाँ पर हो जाएगा कनेक्ट। इसको इधर को लाना है ऐसे। ओके, तो ये वाला ट्रैक भी काफ़ी सही तरीके से कनेक्ट हो चुका है। यहाँ से ये ट्री हटा दो, रास्ते में ट्री नहीं लगने चाहिए, यहाँ पर तो ट्री नहीं है, नहीं, ये आके यहाँ पर कनेक्ट हो चुका है। वैसे अगर मोनोरेल हम बना ही रहे हैं ना, तो मोनोरेल का कनेक्शन थोड़ा और कर सकते हैं। ये वाला जो मोनोरेल यहाँ तक आ रहा है, इसको हम थोड़ा और आगे तक ला सकते हैं, जिससे कि ये वाला एरिया भी कनेक्ट हो पाए। उसके लिए हम इधर को एक स्टॉप बना सकते हैं, या तो हम इधर साइड को कहीं पर आ, यस कर देते हैं। वैसे यहाँ पर प्लेस करूँ या यहाँ पर प्लेस करूँ या इधर को, नहीं इधर को तो प्लेस नहीं करना, इधर साइड को प्लेस कर सकते हैं। और यहाँ से पाथ ला सकते हैं जिससे आसानी से लोग यहाँ पर आ पाए। एक और स्टेशन बना सकते हैं इस वाले जगह पर। यस, यहाँ पर भी एक मोनोरेल का स्टेशन हो सकता है। अब इसका फटाफट से ट्रैक कनेक्ट करते हैं। ओके तो गाइस ये देखो हमने बहुत ज़्यादा बड़ा मोनोरेल का ट्रैक बना दिया। यहाँ से अगर शुरू करें तो ये यहाँ से जाता है, एक स्टॉप लेता है इस वाले जगह पर, यहाँ से अपना ये वाला एरिया भी कनेक्ट हो जाएगा। फिर यहाँ से ये जाता है इस हाई डेंसिटी वाले एरिया से कनेक्ट होते हुए, यहाँ पर एक स्टॉप लेता है, यहाँ से फिर ये जाता है यहाँ पर मॉल ऑफ मॉडरेशन आज हमने बनाया है, यहाँ पर कनेक्ट करता है। और यहाँ से लोग वैसे एयरपोर्ट पर भी जा सकते हैं। अभी इसका लाइन भी क्रिएट करना पड़ेगा, मोनोरेल तो हमने लगा दिया, लाइन नहीं क्रिएट किया। तो सबसे पहले लाइन क्रिएट कर लेते हैं। पहला लाइन क्रिएट करते हैं, यहाँ से ये वाला जाएगा सबसे पहले अपने ऑफिस वाले एरिया में, एक स्टॉप ले लेगा यहाँ पर और ये वापस यहीं तक आ जाएगा। तो ये वाला मोनोरेल यहाँ तक चलेगा। और दूसरा हम स्टार्ट करेंगे यहाँ से, ये जाएगा सबसे पहला स्टॉप लेगा अपने इस हाई डेंसिटी वाले एरिया में, यहाँ पर एक स्टॉप ले लेगा। उसके बाद ये यहाँ से आएगा, फिर एक स्टॉप ले लेगा यहाँ पर, यहाँ से आएगा एक स्टॉप ले लेगा ये यहाँ पर, वापस आते टाइम ये एक स्टॉप लेगा यहाँ, फिर वापस आएगा तो एक स्टॉप ले लेगा ये यहाँ पर, फिर इधर से यहाँ पर आके कंप्लीट हो जाएगा।
ओके तो गाइस ये कुछ ज़्यादा ही लॉन्ग रूट पड़ जाएगा MONORAIL के लिए। चलो देखते हैं ये कैसा वर्क करता है और कितने सारे लोग इसका यूज़ करते हैं। अभी तो यहाँ पर एक भी MONORAIL आई नहीं भाई, आ जा। ओके MONORAIL आना स्टार्ट हो गई। ये देखो गाइस भाई कितनी तेजी से MONORAIL आ रही है। वैसे हम यहाँ पर चेंज भी कर सकते हैं MONORAIL को। अभी वाला जो MONORAIL चल रहा है वो 180 की कैपेसिटी वाला चल रहा है। हम यहाँ पर 120 की कैपेसिटी वाला चला सकते हैं, 240 की भी कैपेसिटी वाला चला सकते हैं। तो एक काम करते हैं, दोनों को ना 240 वाली कैपेसिटी का चलाते हैं, काफी बढ़िया लगेगा देखने में। ओ आ गया भाई, इतनी जल्दी आ भी गया। ये देखो गाइस ये कुछ ज्यादा ही बढ़िया लग रहा है MONORAIL। वो वाला नॉर्मल लगता है, ये वाला बढ़िया लग रहा है। वैसे यहाँ पर कितने टाइम रुकने वाला है? चल दिया, वाह भाई नाम लेते ही चल दिया। और ये देखो भाई कितना सही लग रहा है ये MONORAIL। अब ये यहाँ से जा रहा है, ये देखना है कि ये जाता किधर है। अच्छा ये अपने ऑफिस वाले एरिया में जाता है। और यहाँ से IT cluster देखो कितना क्रेजी लग रहा है। वैसे अभी इधर का पूरा एरिया ग्रो करना है, तो पूरा जब एरिया ग्रो होगा इधर का ना, वो तो क्रेजी लगने वाला है। ये देखो भाई नीचे से ट्रेन जा रही है और नीचे हाईवे भी है, ऊपर से MONORAIL जा रही है। वाह ये वाला रूट तो काफी बढ़िया लगा वैसे देखने में। अब एक बार को हम इस वाले रूट पे चलते हैं, ये वाला रूट कैसा लगता है। तो शुरू हम करेंगे यहाँ से। यहाँ पर कोई MONORAIL है, चलो कोई नहीं, अभी MONORAIL नहीं है, वेट कर लेते हैं। जैसे ही एक MONORAIL आती है फिर यहाँ से देखते हैं कि इसका रूट कैसा लगता है। ओके तो यहाँ पर एक MONORAIL आ चुकी है। अब ये यहाँ से रिटर्न होगी, तो ये पूरा रूट देखते हुए चलेंगे कि देखने में ये कैसा लग रहा है। और ये यहाँ से चल दी। और भाई ये देखो यार कितना ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। हर साइड को ट्री लगे हुए हैं। यहाँ से हमें सिटी का भी व्यू देखने को मिलता है, यहाँ पर बिल्डिंग्स वगैरह प्लेस हैं वो देखने को मिल रहा है। यहाँ से हम लेक का भी व्यू देख सकते हैं, थोड़ा सा लेक का व्यू मिलेगा हमें, ज़्यादा तो लेक का व्यू नहीं मिलेगा बट काफ़ी सही लग रहा है देखने में। इसके जस्ट बाजू से एक मेट्रो का ट्रैक भी गया हुआ है, ये भी बढ़िया लग रहा है देखने में। और MONORAIL का यूज काफ़ी सारे लोग कर रहे हैं। वैसे यहाँ पर मुझे एक पाथ बनाना है जिससे कि लोग इधर से आ पाएँ। और फिर हम यहाँ से होते हुए जाते हैं। यहाँ पर एक कार्गो का ट्रेन स्टेशन देखने को मिलता है, सामने को IT cluster वाला एरिया देखने को मिलता है, इधर को अपना पूरा का पूरा हाई डेंसिटी वाला एरिया देखने को मिलता है। फिर यहाँ से होते हुए हम जाएंगे और हमारे MONORAIL स्टेशन पे आग लग चुकी है। वाह भाई वाह, जैसे ही MONORAIL स्टेशन बनाया यहाँ पर तो आग ही लग गई। भाई ये क्या बात होती है यार। और ये वहीं जा रहा है आग में, हैं भाई सारे लोग इसी आग में उतरेंगे, भाई जल जाएंगे यार। ओ भाई ये देख रहे हो भाई, परवाह ही नहीं है इनको पैसेंजर की, कहीं पर भी उतार दे रहे हैं भाई, बीच आग में उतार दिया सबको। <laughs> ये भी ठीक था। और यहाँ से देखोगे तो एयरपोर्ट देखने को मिलता है, काफ़ी बढ़िया लुक मिल रहा है यहाँ से। तो वैसे दोनों रूट काफ़ी बढ़िया लग रहे हैं देखने में। अभी फटाफट से चलते हैं यहाँ पर, जहाँ जहाँ पर अभी थोड़ा बहुत काम बाकी रह गया है। जैसे यहाँ पर बाकी रह जाता है, यहाँ पर अगर मैं पाथ बना दूंगा तो इधर से डायरेक्ट लोग इधर को आ पाएंगे। यहाँ से एक पाथ यहाँ पर बना देते हैं, एक पाथ यहाँ से लेके यहाँ पर बना देते हैं। यहाँ पर एक एफआईबी का हेडक्वार्टर पड़ा हुआ है जो कि बहुत ज़्यादा बड़ी बिल्डिंग है। एक बार इसको देखो गाइस, ये कितना ज़्यादा बड़ा बिल्डिंग है। अगर मैं इसको यहाँ पर बना देता हूँ ना तो भाई क्या ही लगने वाला है ये। एक बार इसको मैं यहाँ पर प्लेस करता हूँ।
ओके, और इसके जस्ट साइड से ही एरोप्लेन जा रही है। भाई अगर थोड़ा सा इधर उधर हुआ ना तो वो डायरेक्ट इसमें भिड़ जाएंगे। एक बार को वेट करके देख लेते हैं कि कोई भी अगर एरोप्लेन आती है तो वो इसके कितने नज़दीक से आती है। अगर वो इससे भिड़ के आ रही है तो इसको हटाना पड़ेगा, अगर सही तरीके से आ रही है तो कोई दिक्कत नहीं है, हम इसको यहीं पर रहने देंगे। तो थोड़ा वेट करते हैं, देखते हैं कब तक एरोप्लेन यहाँ पर आती है लैंड करने के लिए। कोई तो एयरप्लेन आ रही है, ये देखो, ये देखो, आ रही है, आ रही है, आ रही है, ये यहाँ से होते हुए आ रही है। बस देखना है कि ये इसके कितने पास से जाती है। ओके, ये इस बिल्डिंग के बिल्कुल पास से गई, बट काफ़ी सही लगा देखने में। ओ नाइस भाई, यहाँ से इसका व्यू देखो। एयरप्लेन को आने में वैसे कोई दिक्कत तो नहीं हुआ। भाई यहाँ पर एक बार देखो कितने सारे लोग आ रहे हैं, पूरी पार्किंग यहाँ पर भर चुकी है, काफी सारे लोग आ रहे हैं। और ये वाला जो जगह बाकी रह जाता है, यहाँ पर भी मुझे थोड़े से ट्री लगाने थे। अब गाइस वैसे ये वाला एरिया काफी ज्यादा बढ़िया लगने लग गया। यहाँ पर एक मॉल ऑफ मॉडरेशन बना दिया है, यहाँ पर काफी सारे लोग देखोगे तो शॉपिंग करने आ रहे हैं। इसके जस्ट सामने एक और शॉप है और ये जो एरिया बना है ना, ये काफी ज्यादा बढ़िया बना है। और आज के लिए हमने सबसे अच्छी चीज कर दिया है, हमने अपनी सिटी में MONORAIL का ट्रांसपोर्ट स्टार्ट कर दिया है। तो गाइस आज के लिए तो बस इतना ही रहेगा। I hope कि आज की वीडियो आप लोगों को काफी ज्यादा पसंद आई हो। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन भी प्रेस कर देना। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।